जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh, director platform education centre private limited, Patna. जब से ग्रुप डी का आंसर की जारी किया गया है, तब से लेकर के अभी तक मैं सैकड़ों स्टूडेंट से लगातार बात किया। बात करने का माध्यम बहुत ऑफलाइन मोड में भी स्टूडेंट पर्सनली आकर के मिले, बहुत फ़ोन से, व्हाट्सअप से, यूट्यूब पर भी कमेंट लगातार देखे। लेकिन हाँ, इसमें कुछ बातों पर गौर करना ज़रूरी है। अभी तो आप देखेंगे यूट्यूब पर लगातार आप देख रहे हैं कि कट ऑफ पर ही लगातार चर्चा चल रही है। कहीं नॉर्मलाइजेशन परसेंटाइल में क्या अंतर है, तो कट ऑफ में का क्या है, तो कट ऑफ जोन वाइज क्या है, वगैरह वगैरह, इसी सब पे लगातार चर्चा चल रही है। स्वाभाविक भी है कि चर्चा चलनी भी चाहिए, क्योंकि अभी सबके मन में वो आपो की स्थिति बनी हुई है। लेकिन दूसरा सत्य ये भी है कि एक करोड़ पंद्रह लाख स्टूडेंट फॉर्म भरे, लगभग पैंसठ से सत्तर लाख स्टूडेंट अपीयर हुए और उसमें से फाइनली एक लाख तीन हज़ार बच्चों का ही होना है, बाकी का चौंसठ लाख स्टूडेंट का क्या? गौर करने वाली बात यह है। और अभी बातचीत के दरमियान अच्छा ख़राब हर तरह का अनुभव रहा। बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट मिले जो काफ़ी खुश थे, जिनका स्कोर संतोषजनक था, और बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट थे कि जिनका स्कोर आशा के अनुरूप नहीं रहा या बहुत कमज़ोर स्कोर रहा, तो उनका फ्रस्ट्रेशन भी जायज़ था और बहुत फ्रस्ट्रेट भी थे। उसमें बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट थे जिनका एज लास्ट हो रहा था। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे कि जो कि आर्थिक परेशानियों से पहले से गुजर रहे थे, उनके लिए अब एक बड़ा सा झटका लगा कि मार्क्स बहुत बेहतर उनका नहीं रह पाया, नहीं आ पाया। कारण जो भी रहा हो, तैयारी में कमी रहा हो या कहीं ना कहीं कमी ज़रूर रहा, जिसके वजह से मार्क्स वो बेहतर परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। इसमें बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट थे कि जो कि काफ़ी आर्थिक दिक्कतों से जूझते हुए स्ट्रगल करके तैयारी किए थे, लेकिन उनको आशातीत सफलता नहीं मिलते हुए दिख रही है। तो आखिर इसी सब बातों पर चर्चा हम करेंगे कि अब आगे क्या। तो सबसे पहले तो इसमें देखना ये है कि जो स्टूडेंट, जिन स्टूडेंट का भी 50 से कम मार्क्स है, बावन, चौवन, पचपन से कम मार्क्स है, तो निश्चित रूप से पचपन वाले भी होप कर रहे हैं कि हो सकता है कि हमको किसी न जिस बोर्ड में भी हैं ऊपर नीचे करके, चूँकि क्वेश्चन का लेवल ठीक ठाक रहा है तो हमको जगह मिल सकती है। ये अलग बात है कि आगे देखना होगा कि फाइनली क्या होता है, क्योंकि कैटेगरी वाइज आप देखेंगे तो S C, S T, E W S वालों को कुछ एक बोर्ड में पचपन के लगभग में राहत मिल सकती है, लेकिन अगर जनरल कैटेगरी से हम बिलोंग करते हैं या ओबीसी में भी है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हर जोन में आपको सफलता मिल पाएगी। कन्फ्यूजन निश्चित रूप से बना हुआ रहेगा और जिनका पचास से कम स्कोर है तो उनके लिए तो निश्चित रूप से दिक्कतें रहेंगी। अब आगे का, आगे के बारे में देखना है कि फ्रस्ट्रेशन से तो काम नहीं चलना है। माने कि आपके साथ बहुत दिक्कत है, दिक्कत से आप गुजर रहे हैं, लेकिन थोड़ा मोटिवेट होने की ज़रूरत है, थोड़ा खुद को एसेस करने की ज़रूरत है कि कहाँ हमसे कमी रह गई। और आगे चूँकि आपको मालूम है कि दोबारा से वैकेंसी का एक अच्छा पीरियड आ रहा है, चूँकि 2024 में सेंट्रल गवर्नमेंट में सेंट्रल का इलेक्शन होना है और 24-25 में ही कई स्टेट में भी इलेक्शन है, उसको ध्यान में रख कर के स्टेट वाइज भी वैकेंसी की संभावनाएँ अच्छी खासी है। अगर बिहार की बात करें तो 2025 में इलेक्शन है और यहाँ के वर्तमान सरकार ने पहले से घोषणा कर रखी है कि 20 लाख वैकेंसी हम देंगे। अगर 20 लाख नहीं भी देती है तो 10 लाख भी वैकेंसी आती है, 8 लाख भी वैकेंसी आती है, तो मेरे ख्याल से 2023-24 ठीक ठाक रहना चाहिए। आप तो इसका आगाज़ आप देख चुके हैं, 2022 के लास्ट से ही दिखने लगा है। लेकिन हम ये कहना चाहते हैं कि आर्थिक परेशानी जिनको बहुत ज़्यादा है, अगर आपके मन में विश्वास है, अगर आप ठान लेते हैं तो आप देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं कि अपना रास्ता वो खुद तैयार करते हैं। गार्जियन उस लायक नहीं है या उतना मेंटेन नहीं कर सकते हैं कि सभी को एक जैसी सुविधा दे पाएँ या बाहर रह के हर कोई बच्चे तैयारी कर सकें या उस तरह का उनको मिल पाए सुविधा जिन जिससे कि वो स्वतंत्र होकर के बेहतर परफॉर्मेंस के लिए लगातार लगे रह पाएँ। तो ऐसा हर किसी को नसीब नहीं होता है, सबका स्थिति एक जैसा नहीं रहता है। हम ये कहना चाहेंगे कि चूँकि वैकेंसी का आगे ठीक ठाक रहने की संभावना है तो जिनको आर्थिक रूप से दिक्कत नहीं है तो उनको जैसे भी अभी तैयारी कर रहे हैं, घर के बाहर डिस्ट्रिक्ट, होम डिस्ट्रिक्ट में रह के तैयारी कर रहे हैं, राजधानी में रह के तैयारी कर रहे हैं, तो एक बार दोबारा से आपको अच्छे से लगना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि जो भी वैकेंसी अपकमिंग है, अगर रेलवे की बात करें तो 1.5 लाख वैकेंसी आपकी आने की संभावना है, जिसमें टेक्निकल और नॉन टेक दोनों तरह का पोस्ट है। और टेक्निकल में बात करें तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपका लोको पायलट का आ सकता है। अभी सारे बच्चों को ये बात पहले से प्रतीत हो रहा है या पहले से पता है और लगातार इस बात की चर्चा हो रही है। और आगे रेलवे में देखा जाए तो ग्रुप डी की की वैकेंसी जो अब आगे भराएगी उसमें आईटीआई को अनिवार्य कर दिया गया है। इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि हमारा अगला एएलपी पकड़ाए न पकड़ाए, अगर अभी से एक साल का भी कोर्स हम कर लेते हैं, डीजल मैकेनिक, ट्रैक्टर मैकेनिक वगैरह, वेल्डर वगैरह, तो मे बी कि हमको ग्रुप डी में हमको चांस मिल जाए। चूँकि तैयारी उनका पहले से बेहतर है, थोड़ा सा उनको लगता है कि पुश कर देंगे तो हमारा रिजल्ट हो जाएगा, तो आ, उनका भी कहना जायज़ है। अगर बिहार के संदर्भ में देखा जाए तो 28 तारीख लास्ट डेट है, जनरल 21-22 तक आपका एडमिशन इसमें चलेगा। इसके बाद अदर स्टेट में भी लगभग कमोबेश यही स्थिति रहेगी। अब तो आईटीआई वगैरह में एग्ज़ाम में भी थोड़ा सुविधा ये हो गया कि एक दिन आपका थ्योरी होगा, दूसरे दिन प्रैक्टिकल हो जाता है। दो दो ही दिन एग्ज़ाम चलता है। ऑनलाइन एग्ज़ाम के कारण से रिजल्ट भी आपको पंद्रह दिन के अंदर में मिल जाती है। जनरली जुलाई वगैरह में एग्ज़ाम होता है और पंद्रह दिन में अगस्त वगैरह में संभवतः रिजल्ट आ जाती है। तो हम ये कहना चाह रहे थे कि स्टूडेंट को थोड़ा सा अपने को कैटेगराइज करना होगा और परफॉर्मेंस जैसा भी रहा है, अगर परफॉर्मेंस पचास से कम मार्क्स आपको आ रहा है तो एक बार निसंदेह सेल्फ असेसमेंट की ज़रूरत है कि पचास से कम मार्क्स हमारा क्यों रहा, क्योंकि क्वेश्चन का जो भी लेवल था तो वो सबके लिए लेवल था। मैथ आपका कैसा रहा, मैथ बहुत अच्छा रहा कि नहीं रहा, रीजनिंग आपका बहुत अच्छा रहा कि नहीं रहा, इसके अलावा जीएस में साइंस पोर्शन आपका बहुत अच्छा रहा कि नहीं रहा, और अन्य सेक्शन की क्या स्थिति रही। आप बैठ करके एक बार उस पर मूल्यांकन कीजिएगा, सेल्फ एवेल्यूशन कीजिएगा, तो गंभीरतापूर्वक अगर आप एक एक चीज़ लिख करके अगर आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि निश्चित रूप से हमको कौन-कौन सा पेपर में दिक्कत रहा है। और अगर आगे के लिए आप तैयार होना चाहते हैं, नेक्स्ट वैकेंसी अगर आपके टारगेट में है तो उसको आप चिन्हित करें जहाँ जहाँ भी आपको दिक्कत रहा है और इस बीच में उसको इम्प्रूव करने का प्रयास करें। मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट हैं ख़ास करके जो कि पीछे इस बार एग्ज़ाम दिए थे, उनका लगभग सारा तरह का कोर्स समाप्त हो चुका था। मैथ पढ़ लिए होंगे, रीजनिंग पढ़ लिए होंगे, साइंस आर्ट्स सारा सब्जेक्ट आप पढ़ लिए होंगे। तो उनको चाहिए कि अब अधिक से अधिक बेहतर तरीके से हम रिवीजन कैसे कर पाएँ। अगर तब भी लगता है कि नहीं हमारा बेसिक ही बहुत ज़्यादा कमज़ोर रह गया है, तो अभी आपके पास समय मिलेगा, तो आप इस बीच में अपने बेसिक को जिस सब्जेक्ट में भी प्रॉब्लम है उसको चिन्हित करके उसको दूर करने का प्रयास करें। और अगर किसी खास टॉपिक में प्रॉब्लम है तो उस टॉपिक को आप इम्प्रूव करने का प्रयास करें। अगर ज़्यादा परेशानी नहीं है तो किसी ट्यूटर का मदद ले सकते हैं। और अगर दिक्कत है, आर्थिक परेशानी है, तो आप यूट्यूब का भी सहारा ले सकते हैं। आजकल तो सोशल मीडिया का ज़माना, यूट्यूब पर लगभग हर टॉपिक का अच्छे अच्छे टीचर का वीडियो वगैरह उपलब्ध है, फ्री कंटेंट उपलब्ध है, तो आप वहाँ से भी हेल्प ले सकते हैं। और नहीं तो बहुत टारगेट बैच, फाउंडेशन बैच वगैरह ऑनलाइन मोड में और ऑफलाइन मोड में, दोनों मोड में स्टार्ट होता है। प्लेटफॉर्म में भी अभी देखेंगे आप, जब दीपावली छठ का छुट्टी के बाद जब खुलेगी तो हर तरह का बैच फाउंडेशन लेवल से भी, टारगेट लेवल से भी, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में स्टार्ट होगी। तो जो स्टूडेंट पटना आकर के तैयारी करना चाहते हैं वो एकदम जीरो लेवल से बेसिक कोर्स, चाहे लोको पायलट का हो, ट्रेड का हो, नॉन टेक पोर्शन का हो, उसको आप कर सकते हैं। आठ महीना नौ महीना लगेगा, आपका पूरा सिलेबस बेहतर तरीके से समाप्त हो जाएगा। और जो स्टूडेंट पटना नहीं आ सकते हैं, ऑनलाइन ही तैयारी करना चाहते हैं, तो द प्लेटफॉर्म ऐप को डाउनलोड करके वहाँ से भी इस सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। या जहाँ पर भी आपको इस तरह की सुविधाएँ मिलती है, जो भी टीचर आपको जचता है तो वहाँ से आप ये चीज़ कर सकते हैं। और अगर तब भी दिक्कत है तो फिर जो हम बोले हैं कि यूट्यूब से आप कंटेंट लेकर के उससे लाभ उठा सकते हैं। अभी जैसे एएलपी टेक्नीशियन का ही बात करें, उसके नॉन टेक पोर्शन का ही बात करें, तो जैसे ही कोचिंग दीपावली छठ के बाद खुलेगी तो उसमें मैथ का ही है तो एएलपी की अगर हम बात करें तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सॉल्यूशन क्लासेस स्टार्ट होगा और साइंस का भी स्टार्ट होगा। लगभग हर पेपर का यूट्यूब पर स्टार्ट करेंगे फ्री में, तो आप वहाँ से भी उसका लाभ आप उठा सकते हैं, नहीं तो उसका टारगेट बैच वगैरह से लाभ उठा सकते हैं। मिनिमम फ़ी तो ऑनलाइन में तो एकदम मिनिमम फ़ी पे सारा क्लास चलता है, पचास सौ रुपये पर पेपर के हिसाब से जोड़िएगा तो वहाँ तक पहुँच पाता है। नॉन टेक पोर्शन की बात कर रहे हैं तो देख लेना है उस हिसाब से, और नहीं तो आप सेल्फ स्टडी के माध्यम से एक टारगेट बना लें कि कौन कौन सा पोर्शन हमारा ज़्यादा वीक रह जा रहा है, तो उस पर सेल्फ स्टडी के माध्यम से आपस में ग्रुप बना करके कुछ दोस्त लोग का उसको तब इम्प्रूव करने का प्रयास करें, तब भी आपका हो जाएगा। और जो एक अपकमिंग वैकेंसी की अगर हम बात करें, चर्चा करें, तो जैसा कि हम टेक्निकल की पहले बात करते हैं तो अभी आप देख लीजिए जो स्टूडेंट आईटीआई किए हैं, डिप्लोमा किए हैं, बीटेक किए हैं, पहले उनके लिए हम चर्चा कर देते हैं कि आगे कौन-कौन सी वैकेंसी आ सकती है, और जो जिससे कि आप अभी से प्रिपेयर हो करके अगर 50 के आसपास मार्क्स आ रहा है तो कम से कम 15 से 20 मार्क्स आपका कैसे बढ़े उसके लिए आप काम करेंगे। तो एएलपी लगभग साठ हज़ार प्लस वैकेंसी आएगी एएलपी टेक्नीशियन का, उसके बाद ग्रुप डी का, उसके बाद आरपीएफ एसआई का, उसके बाद आरपीएफ पुलिस का, ये रेलवे का हो गया, उसके बाद नॉन टेक पोर्शन का, तो ये रेलवे का हो गया। इसके अलावा देखेंगे कि एसएससी का सत्तर हज़ार प्लस वैकेंसी कुछ तो आपका दे दिया है, कैलेंडर तो सारे का जारी कर दिया गया है, उससे आपका क्लियर हो जाएगा। स्टेट लेवल में अगर हम बात करें तो स्टेट लेवल वैकेंसी पर अभी बिहार के संदर्भ में बात करें तो बिहार एसआई का अपकमिंग वैकेंसी है, उसका लगभग एक महीने में कभी भी दे सकता है। इसके बाद बिहार एसआई के बाद बिहार पुलिस की वैकेंसी, उसके बाद आप देख लीजिए उत्पाद में एसआई का वैकेंसी भी आ चुका है। इसके अलावा बिहार एसएससी ग्रेजुएट लेवल का फॉर्म भरा गया है। इसके अलावा Bihar SSC plus two level की वैकेंसी आने वाली है और यूपी से भी ढेर सारा फॉर्म भराया जा चुका है यूपी स्टेट से, और इसी तरीके से अदर स्टेट से भी बहुत सारे एग्जाम्स का फॉर्म भराया जा चुका है और अपकमिंग वैकेंसीज भी है। तो एक बार पिछली अपनी कमजोरी पर आप गौर करें कि किस कारण से आपका बहुत बेहतर रिजल्ट नहीं रह पाया है, तो उस पर गौर करके आगे के लिए आपको सोचना पड़ेगा, लगातार उस पर चलना पड़ेगा। अगर फ्रस्ट्रेट होकर के आप बैठ जाइएगा तब भी आपके साथ प्रॉब्लम होना है, और अभी एक साल दो साल आपको जॉब नहीं मिलेगा तो आगे चल कर के समझ लीजिए कि और भी ज़्यादा मुश्किल होना है, क्योंकि गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है लगातार निजीकरण, लगातार निजीकरण, तो गवर्नमेंट जॉब आपको मिलेगा कहाँ से।
और प्राइवेट में जाना है तब तो कोई बात नहीं है, तो तो ज़िंदगी भर आपका पड़ा हुआ है, कभी भी आपको प्राइवेट में नौकरी मिल जाएगी, लेकिन तलवार उसमें हमेशा आपके सर पर लटकता रहेगा। इसलिए जब तक आपका एज है, जब तक आप सक्षम है, जब तक आप अपना रास्ता निकाल सकते हैं, तो आपको गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रयास करना चाहिए। और हम तो यही देखे हैं कि जो भी ईमानदारी पूर्वक लगा हुआ है, थोड़ा लेट हुआ है, लेकिन निसंदेह उनको कोई ना कोई जॉब, कोई ना कोई पोस्ट होल्ड हुआ है, थोड़ा देर लगा है। तो प्रैक्टिस से बहुत कुछ बेहतर हो सकता है अगर लगातार आप लगे रहते हैं, आपस में ग्रुप बना करके क्वेश्चन बैंक से देखिए कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, फिर उसके हिसाब से खुद को तैयार कीजिए, तो मेरे ख्याल से बहुत परेशानी आपके साथ नहीं रह जाएगी। तो इन छोटी-छोटी बातों पर गौर करके आप मैक्सिमम इम्प्रूव कर सकते हैं। और उसमें भी आप देख सकते हैं कि सब्जेक्ट वाइज भी एक अपना खाका आप तैयार कर लीजिएगा। जैसे मैथ है, मैथ में एडवांस है, अर्थमेटिक है, डीआई है। आगामी जितनी भी एग्ज़ाम्स आपकी हैं, तो आप जो भी अभी ग्रुप डी एनटीपीसी के लिए पढ़े होंगे तो 100% जनरल कंपटीशन में उससे ज़्यादा टफ क्वेश्चन आपका नहीं पूछेगा। उसी टाइप का क्वेश्चन घुमा फिरा करके आपका पूछना है और उसी को और अच्छे से आप तैयार कर लीजिए टॉपिक बाय टॉपिक, तो मेरे ख्याल से बहुत दिक्कत नहीं होगी। पचास मार्क्स आ रहा है तो बीस मार्क्स और बढ़ाने का टारगेट रखिए। रीजनिंग में भी आप देखे हैं कि टीसीएस एग्ज़ाम आपका कंडक्ट की, रीजनिंग का क्वेश्चन कितना स्टैंडर्ड पूछा गया, और उस हिसाब से खुद को अगर आप तैयार कर लेते हैं तो रीजनिंग में भी परेशानी नहीं रह जाएगी। और लगभग हर एग्ज़ाम में मैथ रीजनिंग पूछा ही जा रहा है और हर एग्ज़ाम में साइंस पोर्शन से क्वेश्चन आपका पूछा ही जा रहा है, तो साइंस को भी अच्छे से इम्प्रूव करना चाहिए। और एक बात हम कहना चाहेंगे जिसको आपको गांठ बांध लेना चाहिए कि अगर हम जनरल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं तो निश्चित रूप से टाइपिंग का ज्ञान अति आवश्यक है। वो आपको कभी न कभी भीड़ से अलग ज़रूर करेगी। अभी आप समझ लीजिए कि railwayntpc का जब रिजल्ट आया, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे कि पहले से टाइपिंग नहीं किए थे और जा कर के जब रिजल्ट आया तो एकदम बाप बाप करके दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा टाइपिंग टाइपिंग में लगे। बहुत स्टूडेंट तो मेहनत करके आ, मुकाम हासिल कर लिए, दक्षता प्राप्त कर लिए, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट को प्रॉब्लम हुआ, एररलेस टाइपिंग जितना स्पीड में खोज रहा था लास्ट मोमेंट में नहीं आ पाया, अच्छा मार्क्स रहने के बावजूद। तो अब आप समझ सकते हैं कि जिनका बहुत अच्छा मार्क्स रहा है और लगातार इसके लिए तीन साल चार साल से मेहनत किए हैं, अगर टाइपिंग के वजह से उनको वो पोस्ट होल्ड नहीं हो, हो पाता है या टाइपिंग के वजह से दौड़ से बाहर हो जाते हैं तो कितना दिक्कत है और कितना उनको अफसोस इस बात का होगा कि जो कि टाइपिंग बहुत टफ नहीं है। अगर चार महीने लगातार आप आधा घंटा पैंतालीस मिनट एक घंटा समय दे देते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका जो स्पीड होना चाहिए आप पहुंच जाएंगे। एक घंटा अगर समय अगर रेगुलर देते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको वो आ, उतना स्पीड आपका मिल जाएगा। लेकिन अगर इसके कारण से अगर आप दौड़ से बाहर होते हैं तो कितना अफसोस रहना है। उसी तरीके से अभी आप बिहार की हम बात करें, एक वैकेंसी आई है सिविल कोर्ट का, उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग खोज रहा है। तो अगर हम हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग जानते रहते तो अभी कितना अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके पास था। सिविल कोर्ट की ही वैकेंसी में आ, हिंदी इंग्लिश दोनों शॉर्ट हैंड खोज रहा है, पहली बार ऐसा हुआ है। तो मुश्किल से हमको लगता है पाँच परसेंट भी ऐसा स्टूडेंट नहीं है कि जिनको हिंदी और इंग्लिश दोनों शॉर्ट हैंड का ज्ञान है। तो उसका फिफ्टी परसेंट से अधिक सीट खाली रहेगा। अगर कोई स्टूडेंट होगा जो दोनों कर लिया होगा इस बीच में तो कितना अच्छा गोल्डन अपॉर्चुनिटी उनके लिए है। तो कभी भी कोई भी डिग्री बेकार नहीं जाता है। और आप कोशिश ये कीजिए कि अगर आप जैसे बाहर रह के तैयारी कर रहे हैं, जब तैयारी करने के लिए ही हम बाहर हैं तो छोटा-छोटा डिग्री हमेशा हासिल करते रहना चाहिए। तो मौका अगर हमको मिलता है टाइपिंग सीख लिए, हिंदी सीख लिए, इंग्लिश सीख लिए, मौका मिला तो हम शॉर्ट हैंड सीख लिए, मौका मिला हम आईटीआई कर लिए, मौका मिला बिलिस कर लिए, बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस। तो अपॉर्चुनिटी आपका लगातार बढ़ते रहता है। आप ग्रेजुएशन करते हैं, ग्रेजुएशन के बाद भी बिलिस वगैरह का फॉर्म निकलता है तो आपको पता भी नहीं चलेगा और आप डिग्री लगातार लेते रहेंगे, क्योंकि अच्छे से तैयारी करने में दो साल, तीन साल, चार साल लग ही जाता है और उतने स्टूडेंट टाइम देते हैं। तो इसलिए इन छोटी-छोटी चीज़ों को भी साथ में लेकर चलते रहना है। बैठ के यानी सीधा पढ़ाई करने से अभी आपका काम नहीं चलना है। और अगर आप चाहते हैं कि हमको जॉब मिले तो साम दाम दंड भेद सब रखना होगा। हर उन छोटी-छोटी चीज़ों पर ध्यान देना होगा कि जो कि आपके फाइनली रिजल्ट में सहायक हो सकता है। इसलिए अगर एक बार बेसिक कोर्स आपका समाप्त हो गया तो अपने भी आपस में ग्रुप क्रिएट कीजिए, डेली सेट प्रैक्टिस साथ में बनाइए। और कहीं एक साथ हज़ार दो हज़ार बच्चे टेस्ट दे रहे हैं तो बीच बीच में सप्ताह में एक दिन, दो दिन, तीन दिन वहाँ घुसने का प्रयास कीजिए, जिससे कि तुलनात्मक रूप से आप जज कर पाएँ कि दूसरे बच्चों के रिस्पेक्ट में हमारा क्या पोजीशन है, कितना मार्क्स हमको आ रहा है। और जब उसी हज़ार दो हज़ार बच्चों के बीच बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहेगा तो क्या आपको लगता है कि जहाँ लाखों नहीं अब तो करोड़ बच्चे बैठने लगे हैं वहाँ हमारा रिजल्ट हो जाएगा? कतई संभव नहीं है। इसलिए कंपैरिजन भी ज़रूरी है दूसरे अच्छे स्टूडेंट के रिस्पेक्ट में। और अगर आ, अच्छे स्टूडेंट का अगर आपका साथ मिल जाता है, आपस में ग्रुप बनाते हैं तेज़ तर्रार स्टूडेंट के साथ में, तो निसंदेह आपको भी फ़ायदा होगा। अगर हम पटना की बात करें, अभी देखते हैं हम गंगा किनारे लगभग हर फील्ड में, चाहे स्टेडियम वाला फील्ड हो, गांधी मैदान हो, चाहे कॉलेज वाला फील्ड हो, हर जगह बच्चे बैठ करके पचास सौ की संख्या में सेट वगैरह बनाते रहते हैं। अलग बात है कि मैक्सिमम सेट अपना ही प्रकाशन का सेट रहता है, लेकिन अच्छा लगता है देख करके कि चलो कम से कम डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट रूप से भी बच्चे हमसे लाभ ले पा रहे हैं और लगातार अपना परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर रहे हैं। अगर आपका रिजल्ट हो जाता है तो कितना कितने खुशी की बात है और अपने अपना भी हमको भी उससे आत्मसंतुष्टि मिलता है कि नहीं कुछ ना कुछ तो हम ज़रूर योगदान उसमें हम दे पाए आपके रिजल्ट में।
तो कुछ नहीं, फ्रस्ट्रेस फ्रस्ट्रेट आपको नहीं होना है। नई एनर्जी के साथ जो भी पिछली कमी रही है आपका, तो उस कमी को देखते हुए उसका उस कमी का एक लिस्ट बनाएंगे और उस कमी को दूर करते हुए आगामी जो भी वैकेंसी आती है तो अपने को उस लायक बनाना है कि किसी भी सूरत में एक सीट से मतलब है और एक सीट पर हम रिजल्ट लेकर रहेंगे, ये प्रण करके हमको चलना है। और निसंदेह अगर आप दो महीना चार महीना अच्छे से मेहनत कर लेते हैं, चूँकि पहले सब पढ़ा हुआ है, सब मेहनत किया हुआ है, अगर कम मार्क्स आया है उससे दिक्कत नहीं है, उसको इम्प्रूव तेज़ी से हम कर सकते हैं। और ऐसा अगर आप मन में ठान लिए, अगर सात घंटा आठ घंटा का डेली अगर रूटीन बना करके आप चलते हैं, लेकिन रूटीन होना चाहिए जो कि रेगुलर रूटीन, ये नहीं कि एक दिन पढ़ लिए बारह घंटा चौदह घंटा, बीच में एक सप्ताह गैप हो गया, तब फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अगर आप रेगुलर महीने दो महीने चार महीने पाँच महीने तक अगर पढ़ते हैं तो हमको पूरा विश्वास है कि कोई ना कोई पोस्ट आपको होल्ड हो जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। बाकी तो बहुत सारे स्टूडेंट जिनका अभी एएसएम में स्टेशन मास्टर में जिनका वेरिफिकेशन हुआ है, लगातार फ़ोन कर रहे हैं, अच्छा भी लग रहा है कि उनका फाइनल सिलेक्शन हो गया है, एक तरीके से हो ही गया। लेवल फाइव का अभी लेवल सिक्स का ही अभी सेकंड वेरिफिकेशन आपका कुछ दिन में स्टार्ट होगा, फिर लेवल फाइव का, फोर का, थ्री का, टू का। उम्मीद करते हैं कि जो लगातार बेहतर तरीके से मेहनत किए होंगे तो उनका उन उनके लिए एक नया नई दिशा भी मिलेगी। अगर रिजल्ट अगर आपका हो जाता है तो समझ लीजिए कितना आत्मिक खुशी आपको होगा। तो उनको ढेर सारा बधाई जिनका इस बार रिजल्ट जो वेरिफिकेशन करवा रहे हैं या रिजल्ट जिनका होने वाला है और जिनका गड़बड़ हुआ है, तो उनके लिए हम मेरा यही रहेगा सांत्वना कि फ्रस्ट्रेट नहीं हो होना है। बार बार गिरकर उठता है, उठकर कदम बढ़ाता है, मंजिल की छाती पर वही वीर लहराता है, वही वीर लहराता है। हार गया जो हिम्मत साथी, जीती बाजी हार गया, साहस करके कूद गया जो वह सागर के पार गया है। इसलिए घबराना नहीं है, फिर एक बार जोर लगाकर खड़े होने का प्रयास करना है और हमको पूरा विश्वास है कि इस बार आप मिस नहीं करेंगे, इस बार निसंदेह आपका रिजल्ट होगा। धन्यवाद।